हमेशा से चर्चाओं में रहने वाले पौडी नगरपालिका के अध्यक्ज यस्पाल बेनाम एक वार फिर चर्चाओं में आये हैं इस बार वो चर्चाओं में सवासत के साथ बत्सलूकी करने के चलते आये दरसर पूरा मामला क्या है वो आपको बताते हैं नगर पालिका पॉड़ी की वार नमबर साथ की सबासत अनिता रावत ने जिला दिकारी को एक ग्यापन सोंपाए जिसमें पालिका अजग्ष पर उनके साथ अभधरता करने का आरोप उन्होंने लगाया है इस दोरान उन्होंने कहा कि वो बेती 8 सितंबर को नगर में आगे अनिता रावत कहती है कि बेती 4 सालों से पालिका अदेश का इसी परकार कर रावया उनके साथ रहता है उन्होंने कहा कि इस से पहले भी कई बार पालिका अदेश के उपर आरोप लग चुके हैं उन्होंने इस मामले में जिलादिकारी से कारवाई की मांग किये सुनि महिला आयोग तक परांतु इनके लिए कोई ठोशकतम नहीं उठाया गया इसलिए क्योंकि मेरे पास प्रूफ नहीं था परांतु आज मेरे पास वीडियो भी है और नागरी तल्यान मंच के वरिष्ट लोग मेरे साथ खड़े हैं और मेरे पास वीडियो उसमें साफ दिख रह का है या विजेपी सथकार की वो नगरपाल का है जो वह इस तरह से बार-बार मेरे साथ नहीं कई मैलाओं के साथ कि नों ने इस तरह से अबहगरता की है जो कि आज किसी के पास भी पूरूफ नहीं था परांतु आज मेरे पास पूरूफ सहीद मैंने ये सिकायत दर्जी की प्रवाद कर दिया है वही इन आरोपों को लेकर नगरपाली का अधित यस्पाल बेना में कहा कि यह सभी आरोप आगामी नगरपाली का चुनाओं के मद्य नजर उन्होंने कहा कि सवासद नगरपाली का छेत्र में हो रहे विकास कार्यों से बॉक्षाय हुई है और इस वज़ों से उनके उपर सव दर्ब्यवर करने का अरोप आया जिलाती करें से विशिकाद कि यह दो जारती इन से अध्यक्स रहूं और ऐसे कई पारसदों ने मुझे जो है आरोप लगाते रहे हैं कि वह लोगों को यह हैं कि इनसे विकास काम नहीं देखे जा रहे हैं जो मेरी पार्टी भारजे जंद से मैं कहना चाहूंगा कि नागरी कल्यान मंच नागरेकों का है या कॉंग्रेस के लोग उसमें सम्लित होके इस तरह का ब्यवार कर रहे हैं और आपने और वीडियो भी देखे होंगे उस वीडियो को भी आप देखे कुछ लोगों के द्वारा चाहिए वो पत्रगारी से ज जानती है इन जब होगा तब हो गाउन दो लेकिन आप कि सीपैर पारिवारी के लाचन आप बताएगी कि सोश्यल मीडिया में तमाम मेरे बारे मेरी नगरपल के बारे में पाल्टी के बारे मेरे व्यक्तिकात जीवन के बारे में इस तरह की बाती की जा रही है तो जनता स्वयम देखेगी अगर